क्या Fleet management सच में आने वाली है इस बार दिसंबर में?
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए लाइफ एक्स careers को और करें अपने imucet का सपना साकार। Download the app now.
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शोभित और आज का वीडियो मैं आप सभी लोगों के लिए इसलिए लेकर के आया हूं क्योंकि काफ़ी सारे लोग मुझसे पूछ रहे थे कि सर दिसंबर में कौन सी कौन सी कंपनीज आने वाली हैं, कौन सी नहीं आने वाली हैं और क्या दिसंबर में दोबारा से imucet होगा। जबकि मैं इसके ऊपर एक वीडियो पहले ही बना चुका हूँ, लेकिन फिर भी लोग पूछ रहे हैं, अभी भी पूछ रहे हैं कि सर क्या दिसंबर में दोबारा से imucet होगा, प्लीज़ रिप्लाई, प्लीज़ रिप्लाई। तो उनके लिए भाई ये वीडियो आज मैं लेकर के आ गया हूँ। लेकिन इस वीडियो में आगे जाने से पहले मैं आप सभी लोगों को बताना चा-, चाहता हूँ कि आज ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त है, ग्यारह बजे से, सुबह ग्यारह बजे से हमारा masterclass स्टार्ट होने वाला है। अगर आप ये masterclass ज्वाइन करते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, अगर आप ये masterclass ज्वाइन करते हो तो आपको उसमें बहुत सारी चीज़ें मिलने वाली है, लाइक imucet क्या होता है, एग्जाम पैटर्न क्या होता है, sponsorship क्या होता है, साइकोमेट्रिक टेस्ट क्या होता है, ये सारी चीज़ें उसमें मिलने वाली है। इसके अलावा विक्ट्री अप्रोच ऑफ लर्निंग क्या होती है, एट स्टेजेस ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन क्या होता है, घर पे बैठ करके आप कैसे प्रिपेयर कर सकते हो, एंड एंड में आपको टेन थाउजेंड तक के कोर्सेज फ्री में मिल सकते हैं। अब आ जाते हैं वापस। तो मैंने वैसे एक एंग्लो ईस्टर्न के ऊपर पहले ही वीडियो बना दिया था, लेकिन अभी मैं ये बताना चाहता हूँ कि एंग्लो ईस्टर्न के साथ साथ में ग्रेट ईस्टर्न तो आएगी आएगी for sure, shipping corporation of India है और समुद्रा इंस्टीट्यूट भी, अ, दिसंबर मतलब फेब बैच के लिए रहता है। इस बार Fleet management ने भी अपना फॉर्म निकाला है, जो ये लिंक यहाँ पे हमारे पास सामने दिखाई पड़ रहा है। अगर चाहिए तो मैं ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। चांसेस ये हैं कि एमएससी या सिनर्जी या हो सकता है दोनों ही दिसंबर बैच के लिए कुछ कैंडिडेट्स को सिलेक्ट करें, ये चांसेस भी हैं। बट फिलहाल अभी हम ये वाला नोटिस देखते हैं। तो ये इंटरनल नोटिस है Fleet Management ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट का, जिसमें लिखा हुआ है subject cadet selection for dns। तो पहली लाइन हम पढ़ते हैं और एक्सप्लेन कर देते हैं। Cadet selection for August, uh, September 2022 batch is completed. We will update the website for the cadet selection for Feb 2023 batch in month of November. मतलब अगस्त का जो सिलेक्शन था वो ख़त्म हो गया है और जो फेब बैच मतलब 2023 का फेब बैच का होगा कैडेट सिलेक्शन, उसके लिए वेबसाइट पे जो भी notification आएंगे वो नवंबर तक आ जाएंगे। ठीक है, तो आई थिंक ये सारी चीज़ क्लियर हो गई। यहाँ से बिल्कुल क्लियर है कि Fleet management आएगी ही आएगी। इसके अलावा Fleet Management Limited, uh, Training Institute का जो क्राइटेरिया एफ एम एल लिखा हुआ है, minimum criteria for dns candidate, उस क्राइटेरिया को ज़रा ध्यान से देख लो। क्राइटेरिया ये है कि आपकी बीस साल या उससे कम उम्र होनी चाहिए फर्स्ट फेब 2023 को। दूसरी बात, आपका जो ट्वेल्थ क्लियर है वो, अ, within one year of application होना चाहिए, मतलब जब आप अप्लाई कर रहे हो तो उसके एक साल के अंदर अंदर आपका ट्वेल्थ क्लियर होना चाहिए।
Average PCM percentage 70 परसेंट होने चाहिए। इंग्लिश में जो मिनिमम स्कोर है 12th में वो भी 70 परसेंट होना चाहिए। हाइट 160 सेंटीमीटर्स होनी चाहिए। कई लोग मुझे बोल रहे थे कि सर मेरा हाइट पाँच फुट छः चार इंच है तो क्या मेरा हो पाएगा या नहीं हो पाएगा? तो भाई देखो, आपको क्या करना है, बहुत सिंपल सी चीज़ है कि आपको अपनी हाइट को कन्वर्ट कर लेना है सेंटीमीटर्स में। गूगल पे ये सारी चीज़ें आती हैं। यहाँ पे देखो इन्होंने अपना क्राइटेरिया दे दिया है। गूगल पे आप डालोगे कि फीट इंटू सेंटीमीटर तो आपको अपने आप बता देगा। बीएमआई जो है वो 25 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। स्पीच डिफॉर्मिटी मतलब बोलने में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए और आई साइट सिक्स बाई सिक्स होना चाहिए एंड कलर ब्लाइंडनेस नहीं होना चाहिए स्पेसिफिकली। तो ये इतनी चीज़ें हैं जो हमें FLEET MANAGEMENT के क्राइटेरिया में मिलती है। बाकी पूरा का पूरा जो प्रोसेस होगा वो नवंबर तक क्लियर कर देंगे। जैसे ही नवंबर में फॉर्म निकालेंगे हम एक और वीडियो बनाएंगे ताकि आपको उसके ऊपर भी सारी इन्फॉर्मेशन दी जा सके। इसके अलावा आगे आने वाले वीडियोज़ में जो भी पॉसिबल इन्फॉर्मेशन है वो सारी की सारी हम उसमें डालते रहेंगे। प्रिपरेशन कैसे करनी है, अगर बहुत बच्चे घर पे रह करके प्रिपरेशन कर रहे हैं, प्रिपरेशन कैसे करनी है इसके ऊपर भी हम कुछ शॉर्ट वीडियोस instagram पे डालने वाले हैं। और आप सभी लोगों को पता है कि सुनील सर अब टीम में आ गए हैं, तो अब बहुत सारी tips and tricks Sunil sir भी आपको इस चैनल पे आकर के देने वाले हैं। तो आपके कुछ भी डाउट हैं जो आप स्पेसिफिकली, जैसे सुनील सर अपने वीडियो पे, अपने यूट्यूब चैनल पे व्लॉग वाले वीडियोस ज़्यादा डालते हैं, लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं हमें सुनील सर से इंटरव्यू के टिप्स चाहिए या हमें सुनील सर से ये पर्टिकुलर क्वेश्चंस चाहिए, जो भी आप पूछना चाहते हो आप डायरेक्टली कमेंट सेक्शन में जा सकते हो या फिर हमारे नंबर पे भी कॉल कर सकते हो, दैट इज़ 9140191138। तो जो भी शिप से रिलेटेड आपकी क्वेरीज होंगी या career options या वहाँ पे career का ग्रोथ कैसा है या हायरार्की क्या है, उन सब के से रिलेटेड जो क्वेरी होंगी वो सारी की सारी हम वहाँ पे आपकी सॉल्व करेंगे और उनके ऊपर वीडियोस बना करके हम ज़रूर आपको दिखाएंगे। Okay, all the best guys.